दोस्तों, आप सबका स्वागत है एसबीआई यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Banknifty और Nifty के रिलेटेड, कल के रिलेटेड यहाँ पे देखेंगे। कल 10 दिसंबर है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे आपको कल मार्केट में कैसा कामकाज करना है और देखेंगे मार्केट का ट्रेंड आपको कल किस तरफ देखने को मिलेगा और साथ में आपने कौन से प्रीमियम जो है कौन से लेवल पे सी बाय करना है और कौन सा प्रीमियम कौन से लेवल पे पी बाय करना है। पूरे ऑप्शन चेन एनालिसिस के साथ और टेक्निकल एनालिसिस के साथ यहाँ पर देखते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम देखेंगे हमारा जो आज का यहाँ पे लेवल था थर्टी सेवन थाउजेंड का और भी जो लेवल थे इंट्राडे के उनमें कैसा कामकाज हुआ। यहाँ पर हमने भी अपना पर्सनल ट्रेड शेयर किया था। यहाँ पे आप टेलीग्राम ग्रुप में देख सकते हैं 10 बजे के आसपास thirty seven thousand one hundred का पी जो है यहाँ पे प्रोवाइड की थी ये कॉल और हमारे यूज़र्स को आज की कॉल में भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ। आप यहाँ पे हमारे यूज़र्स का आज का प्रॉफिट भी यहाँ पर देख सकते हैं। तो हमारी पर्सनल ट्रेड यहाँ पर डेली शेयर की जाती है। अगर आप भी जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ प्रीमियम ग्रुप में, हमारे लेवल्स पे यहाँ पर काम किया जाता है, तो यहाँ पर सिर्फ 499 में आप लाइफ टाइम के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। Nifty और Banknifty का ट्रेड यहाँ पे हर दिन शेयर किया जाता है, पर्सनल ट्रेड 90% की एक्यूरेसी हमारे प्रीमियम ग्रुप की। अभी आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा इस प्राइस पे। ये वाला लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और comment बॉक्स मिल जाएगा, आप हमें इस पर टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिटेल दी जाएगी। पेमेंट डन होने के बाद आपको प्रीमियम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर पहले बात करेंगे Banknifty की। वन आवर का टाइम फ्रेम है और यहाँ पर हमारे पास कुछ सिग्नल निकल के आ रहे हैं, वो पहले देखते हैं और उसके साथ यहाँ पे स्विंग ट्रेड के हम दो बड़े टारगेट देखते हैं, जिसके बाद आप एंट्री अगर लेंगे तो आपको बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। तो यहाँ पे सबसे पहला जो आ रहा है सिग्नल वो आप ये देख रहे हैं, डब्ल्यू शेप पैटर्न बन रहा है हमारे पास वन आवर टाइम फ्रेम में। और जहाँ भी ऐसा जो है अगर डाउन ट्रेंड हो उसमें डब्ल्यू शेप बने तो वो रिवर्सल का साइन यहाँ पे बताया जाता है और अगर बेयरिश ट्रेंड हो तो उसमें ऐसा एम का साइन बनता है। तो यहाँ पे ये सिग्नल निकल के आ रहा है कि जो ट्रेंड है वो काफ़ी बुलिश देखने को मिल रहा है। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपके लिए जो स्विंग ट्रेड अपॉर्चुनिटी देखने को मिल रही है वो आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये जोन मार्केट का काफ़ी स्ट्रांग है और मार्केट दोबारा इस जोन से रिवर्सल लिया मार्केट ने। तो ये जोन है 37,400 से लेके 37,500 की रेंज यहाँ पे आप देख सकते हैं। और डाउन साइड का पॉइंट आप ये देख रहे हैं मार्केट का, यहाँ पे सपोर्ट और एक रेजिस्टेंस, उसके बाद रेजिस्टेंस और दोबारा मार्केट ने इस जगह पे रेजिस्टेंस सॉरी सपोर्ट बनाए हैं। तो ये रेंज भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 36,830 से लेके 36,900 की रेंज। तो स्विंग ट्रेड जो भी करते हैं ये इंट्राडे में भी काम आ सकती है अगर मार्केट इस लेवल के आसपास जाता है तो यहाँ से काफ़ी अच्छा मौका मिल सकता है। अगर मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करता है, इस लेवल को, इस रेंज को ब्रेक करता है, तो यहाँ से आप सी का पोजीशन बना सकते हैं। जो सी का पोजीशन बनेगा यहाँ से 37,400 का आप सी बाय कर लेंगे।
और यहाँ से अगर रिवर्सल आता है इस रेंज से तो उसमें दोस्तों यहाँ पे thirty seven thousand six hundred का आप पी बी बाय कर सकते हैं। लेकिन आप फोकस रखेंगे यहाँ से ब्रेकआउट पे और यहाँ से ब्रेक डाउन पे स्विंग ट्रेड वाले काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है। और यहाँ पे डाउन साइड का जो लेवल है, ये रेंज आप देख सकते हैं thirty six thousand eight hundred thirty से लेके thirty six thousand nine hundred की रेंज। अगर यहाँ से ब्रेक डाउन होता है तो यहाँ पे आप थर्टी सेवन थाउज़ेंड का पी बाय करेंगे। यहाँ से रिवर्सल पे भी एंट्री ले सकते हैं। रिवर्सल की एंट्री जो बनेगी thirty six thousand eight hundred का आप सी बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों बाकी Banknifty और Nifty के इंट्राडे के टारगेट भी देखते हैं। उससे पहले कुछ और भी सीजनल देखते हैं ट्रेंड के। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये ट्वेंटी मूविंग एवरेज हमें दिख रहा है और अब मार्केट जो है पहले इसके ऊपर यहाँ पे रेजिस्टेंस लेके गिरावट दिखा रही थी। अब मार्केट इसको ब्रेक करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं मार्केट ने इस पर सपोर्ट लेके जंप किया है। तो मार्केट इस लेवल को अगर ब्रेक करती है तो और भी बड़ा जंप दे सकती है। तो यहाँ से भी बुलिश के सिग्नल आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आ, देखते हैं हम एक और डेटा आप देख रहे हैं यहाँ पे जब भी मार्केट में ऐसा इवनिंग स्टार डोजी बनता है तो उसके बाद गिरावट देखने को मिलती है। तो यहाँ पर अगर हम वन डे का टाइम फ्रेम यूज़ करें Banknifty में, सॉरी यहाँ पर Banknifty में नहीं, हम Nifty में इसे यूज़ करते हैं, तो Nifty में हमें ये देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ वैसा हमें कैंडल देखने को Nifty फिफ्टी में मिल रहा है। यहाँ पे जो हमने आपको बताया है इवनिंग स्टार डोजी कैंडल हमें देखने को मिल रहा है। तो इसके बाद गिरावट का ये सीजनल आ रहा है, लेकिन बाकी डेटा हर तरफ से बुलिश है। यहाँ पे ऑप्शन चेन से अगर हम देखें तो ऑप्शन चेन से भी हमारे पास जो है बुलिश डेटा आ रहा है। यहाँ पर Nifty फिफ्टी का ऑप्शन चेन डेटा है और नई एक्सपायरी आगे है सिक्सटीन की, तो उसके डेटा में आप यहाँ पर सी जोन की राइटिंग अगर देखें six thousand, fifteen thousand, three thousand और यहाँ पे जो सपोर्ट जोन है मार्केट के उसमें राइटिंग देखें तो उसमें स्ट्रांग राइटिंग है। यहाँ पर देख सकते हैं थर्टी थ्री थाउजेंड की है सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे और नाइनटीन थाउजेंड और फोर थाउजेंड। तो सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। यहाँ से डेटा जो है बुलिश आ रहा है और यहाँ पर देख रहे हैं अब मार्केट का रेजिस्टेंस कितना आगे शिफ्ट हो रहा है। एटीन थाउजेंड पे आप देख रहे हैं ट्वेंटी फोर थाउजेंड की राइटिंग देखने को मिल रही है। तो यहाँ से जो मार्केट का अब डेटा है रेजिस्टेंस का आगे शिफ्ट हो रहा है, तो रेजिस्टेंस हमें आगे देखने को अगर मिल रहे हैं तो यहाँ से बुलिश ज़्यादा सीजनल आ रहे हैं। सिर्फ एक कैंडल ही हमारे पास जो है साइन है अभी बेरिश का यहाँ पर Nifty फिफ्टी। तो दोस्तों यहाँ पर मीडिया सेक्टर भी काफ़ी बुलिश में है, आप देख सकते हैं ऑल टाइम हाई को यहाँ पर ब्रेक करके अपसाइड किया, क्लोजिंग दिया है, तो यहाँ पे कल सस्टेन कर सकता है ये भी Nifty फिफ्टी को अपसाइड में। तो दोस्तों यहाँ पे Nifty फिफ्टी का भी हम एक स्विंग ट्रेड का जोन देखते हैं, उसके बाद देखेंगे हम जो कि आप इंट्राडे के लेवल कल के लिए यूज़ कर सकते हैं वो इसके बाद देखेंगे। स्विंग ट्रेड का ये लेवल भी आपको काम आ सकते हैं इंट्राडे में। तो यहाँ पर ये रेंज आप देख रहे हैं मार्केट का, जब मार्केट यहाँ पे डाउन ट्रेंड में था तो ये रेंज मार्केट का है सत्रह हज़ार छः सौ का मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस बनाया इस जोन में। तो अभी भी मार्केट इसके आसपास यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ऐसे आप देख सकते हैं। इसमें भी डब्ल्यू शेप पैटर्न बन रहा है और Nifty फिफ्टी भी यहाँ पर आप जो है ट्वेंटी मूविंग एवरेज को सपोर्ट लेने के बाद अच्छा पुल बैक अपसाइड का कर रहा है। तो यहाँ से भी अच्छे पॉजिटिव सिग्नल हैं। जो स्विंग ट्रेड का पॉइंट है डाउन साइड का, वो ये देख रहे हैं मार्केट का यहाँ पे रेजिस्टेंस, यहाँ पर सपोर्ट और यहाँ पर देख रहे हैं मार्केट का इसके यहाँ पर ओपनिंग हुआ था। तो ये जोन है 17,300 का। तो यहाँ से जो स्विंग ट्रेड अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगी, अगर मार्केट इसको ब्रेक करके आप जाता है तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम दे सकता है यहाँ पे 17,600 से। तो यहाँ पर आप 17,550 का सी बाय करेंगे अपसाइड में स्विंग ट्रेड के लिए। अगर मार्केट 1700 17,300 को ब्रेक करके नीचे आता है तो 17,350 का आप पी बाय करेंगे। ये ब्रेक डाउन और ब्रेक आउट के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है ऐसे ट्रेंड में, ऐसे जोन में आपको उसके बाद अच्छा बड़ा मोमेंटम और अच्छा बड़ा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। बाकी आप रिवर्सल्स पे भी इन पॉइंट से एंट्री ले सकते हैं क्योंकि रिवर्सल के भी बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो रिवर्सल की एंट्री भी हम बता देते हैं, अगर इस पॉइंट से कभी रिवर्सल आता है तो यहाँ से जो एंट्री बनेगी 17,650 का पी बाय करेंगे और यहाँ से अपसाइड अगर मार्केट आकर जाता है यहाँ से 17,250 का आप सी बी बाय कर सकते हैं। दोस्तों अभी हम ग्लोबल बेसिस की बात करें, आप देख रहे हैं डो जोन्स जो है मार्केट का जो स्ट्रांग यहाँ पे डेली बेसिस का एक रेजिस्टेंस था और सपोर्ट भी बनाया था इस जोन में। अब मार्केट इसको वॉल्यूम के साथ ब्रेक करके अपसाइड का ट्रेड यहाँ पर कर रहा है। तो यहाँ से भी हमारे पास ग्लोबल बेसिस पे अच्छे पॉजिटिव सिग्नल देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर Banknifty के कल के इंट्राडे के लेवल देखते हैं। अभी का यहाँ पे रेंज है थर्टी सेवन थाउजेंड फिफ्टी का। सबसे पहला यहाँ पर पॉइंट है थर्टी सेवन थाउजेंड का। आप देख रहे हैं मार्केट के फ्रेश यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट बन चुके हैं। तो यहाँ से अपसाइड के रिवर्सल पे आप यहाँ पर थर्टी सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड का कल सी बाय करेंगे और यहाँ से अगर ब्रेक डाउन करती है मार्केट तो फिर आप थर्टी सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड का पी बाय करेंगे। बजट ज़रूर ज़्यादा लगता है लेकिन इन द मनी की कॉल्स में विनिंग रेशो जल्दी देखने को मिलता है। और उसके नीचे का पॉइंट है thirty six thousand eight hundred thirty की रेंज। इंट्राडे के ये सभी लेवल से यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट का स्ट्रांग रेजिस्टेंस था। तो यहाँ से आके अगर मार्केट रिवर्सल लेता है अपसाइड का थर्टी सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड का आप कल सी बाय करेंगे। अगर मार्केट इसको ब्रेक करके नीचे आता है तो थर्टी सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड का आप यहाँ से पी बाय करेंगे। और उसके डाउन साइड का लेवल यहाँ पर देख रहे हैं मार्केट का जो जोन है, यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाए हैं, ये है थर्टी सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड की रेंज। अगर मार्केट यहाँ तक आके रिवर्सल लेता है तो यहाँ से थर्टी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का आप सी बाय करेंगे। यहाँ से ब्रेक होने पे आप थर्टी सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड का कल पी बाय कर सकते हैं। और दोस्तों उसके अपसाइड का पॉइंट यहाँ पे 15 मिनट टाइम फ्रेम में हमने फाइंड किया है। यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट के स्ट्रांग रेजिस्टेंस है, ऑप्शन चेन से भी काफ़ी स्ट्रांग पॉइंट है थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की रेंज। अगर मार्केट यहाँ से रिवर्सल लेता है तो यहाँ पर थर्टी सेवन 17,600 का आप पी बाय करेंगे। अगर मार्केट इसको ब्रेक करके आप जाता है तो 37,400 का आप यहाँ से सी बाय करेंगे। और उसके अपसाइड का आज का लास्ट टारगेट मार्केट का आप देख सकते हैं, यहाँ पे स्ट्रांग रेजिस्टेंस, काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी इसके बाद। और यहाँ पे बैक डेटा और भी देखें तो यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट के स्ट्रांग सपोर्ट है। तो यहाँ से अगर रिवर्सल आता है 37,900 का आप पी बाय करेंगे। अगर मार्केट इसको ब्रेक करके आप जाता है 37,700 का आप यहाँ से सी बाय करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने सभी लेवल को इकट्ठे किया है, तो यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। कल आपको इंट्राडे में Banknifty में बहुत ही काम आने वाले हैं। आपको बता दिया गया है इन द मनी की एंट्री कैसे लेनी है। तो दोस्तों अब यहाँ पर Nifty 50 के सभी लेवल देखते हैं। अभी का यहाँ पे प्राइस है 17,500 की रेंज और यहाँ पर मार्केट का क्लोजिंग हुआ है और यहाँ पर मार्केट ने यानी सपोर्ट लिया है। और ये देख सकते हैं मार्केट का फ्रेश रेजिस्टेंस, ऑप्शन चेन से भी ये स्ट्रांग जोन है एज ए सपोर्ट। तो मार्केट अगर यहाँ से अपसाइड का रिवर्सल लेता है, यानी नीचे आने के बाद अपसाइड का रिवर्सल लेता है या इसको ब्रेकआउट करता है कुछ भी, तो यहाँ से आप 17,450 का सी बाय करेंगे। और अगर मार्केट कभी भी इसको ब्रेक करके नीचे आता है तो 17,500 का 550 का आप पी बाय करेंगे। और उसके नीचे का पॉइंट है, यहाँ पर देख सकते हैं 17,400 की रेंज से मार्केट ने रिवर्सल लिया था। यहाँ पर भी देख रहे हैं मार्केट सपोर्ट बना रहा था और उससे पहले यहाँ पर एज ए रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। तो इस पॉइंट से रिवर्सल पे 17,350 का आप सी बाय करेंगे। मार्केट अगर इसको ब्रेक करके नीचे आता है 17,450 का आप पी बाय करेंगे। और दोस्तों उसके डाउन साइड का पॉइंट है, यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट का एज ए सपोर्ट ये 17,300 की रेंज ऑप्शन चेन से भी काफ़ी स्ट्रांग है। स्विंग ट्रेड के लिए भी हमने देखा था काफ़ी स्ट्रांग रेंज है। और यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट जब गिरावट में था या रेजिस्टेंस लेके, और यहाँ पर भी देख सकते हैं इससे पहले भी रेजिस्टेंस बनाया था। तो यहाँ पे seventeen hundred, 17,300 की जो रेंज है, यहाँ से अपसाइड का जो एंट्री रहेगा 17,250 का सी बाय करेंगे। अगर मार्केट ब्रेक करके नीचे आता है 17,350 का आप पी बाय करेंगे कल के लिए। दोस्तों उसके अपसाइड का पॉइंट यहाँ पे 500 की जो रेंज थी, इसके अपसाइड का पॉइंट है यहाँ पे 17,600 की रेंज। यहाँ से मार्केट अगर रिवर्सल लेता है 17,650 का आप पी बाय करेंगे। अगर ब्रेक करके मार्केट आप जाता है 17,550 का आप सी बाय करेंगे। और उसके अपसाइड का लास्ट टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट का यहाँ पर जो है सपोर्ट यहाँ पे लिया था, अच्छा रिवर्सल दिखाया था। और 600 पॉइंट से आप देख सकते हैं यहाँ पर मार्केट का रेजिस्टेंस था। जो अपसाइड का लास्ट पॉइंट है 17,700 की रेंज, यहाँ से अगर मार्केट रिवर्सल लेता है तो आप यहाँ से 17,750 का पी बाय करेंगे। अगर मार्केट ब्रेक करके आप जाता है 17,650 का आप यहाँ से सी बाय करेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर ये सभी लेवल आप देख सकते हैं ब्लैक में, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Nifty फिफ्टी में कल आप इंट्राडे में बहुत ही काम आने वाले हैं। आपको बता दिया गया है इन द मनी की एंट्री आपने कैसे लेनी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही था। बाकी आप प्रीमियम ग्रुप में जुड़ सकते हैं। डेली यहाँ पे Banknifty और Nifty का पर्सनल ट्रेड हमारा शेयर किया जाता है। काफ़ी अच्छा लास्ट रिकवर होता है, हमारे यूजर्स को काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होता है। सिर्फ 499 में आप लाइफ टाइम के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। अभी आपको 20% का इस पर डिस्काउंट भी मिल जाएगा। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं ये वाला लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और comment बॉक्स में मिल जाएगा। आप हमें इस पर टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, यहाँ पर आपको डिटेल दी जाएगी। पेमेंट डन होने के बाद आपको प्रीमियम चैनल का लिंक मिल जाएगा। और दोस्तों बाकी वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें। मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा। Good bye.